नमस्कार दोस्तों, हम Dr. Vikrant Singh Tomar आप सभी का स्वागत करते हैं project self incorporation Bharat, USA, Indore management association और तपन चौराहे फाउंडेशन की तरफ से। दोस्तों, हम Bhagavad Gita की सीरीज का आज सेवेंथ सेशन अटेंड कर रहे हैं। साथ में दो चैप्टर हम लोग पढ़ चुके हैं पहले, और दूसरे चैप्टर के अंत में भगवान ने अर्जुन को ब्राह्मी स्थिति के बारे में बताया। दूसरा चैप्टर जिसको गीता सार कहा जाता है, वो जब शुरू हुआ तब भगवान ने अर्जुन को ज्ञान योग के बारे में बताया, आत्मा के बारे में बताया, जीवात्मा के बारे में बताया। Three levels of reality, absolute reality, objective reality, subjective reality, इन सभी पर विस्तार से बात की वर्स 11 से 38 तक। उसके बाद वर्स 39 से 51 तक कर्म योग पे बहुत विस्तार से चर्चा करी। और अंत में जब भगवान ने कंक्लूड किया 69, 70, 71 और 72 वर्स में, तो 72वें श्लोक में भगवान ने फिर कहा कि ये जो ज्ञान है, ब्राह्मी स्थिति का ज्ञान, इसका मतलब ये समझ लेना कि मैं ही वो आत्मा हूं और निर्मम निरहंकार और बिना किसी आसक्ति से जब मैं कर्म करने लगता हूं, जब ये ज्ञान मुझे हो जाता है, तब मैं मोक्ष को प्राप्त कर लेता हूं। तो ये सब सुनने के बाद अर्जुन पहले से ज्यादा कंफ्यूज हो गया। बर्ट्रेंड रसेल कहा करते थे, जब मुझे जीवन में कई समस्याएं आई तो मैंने उन समस्याओं के समाधान दर्शन में खोजे, पर जब मैंने दर्शन पढ़ा तो मेरे पिछले प्रश्नों का तो उत्तर मिल गया, किंतु कुछ नए प्रश्न खड़े हो गए। यही अर्जुन के साथ हो रहा है। भगवान ने ज्ञान से शुरू किया, बीच में कर्म पे बात की, उपासना योग पे बात की, और अंततः फिर से बात वहीं खत्म की कि ब्राह्मी स्थिति तब आती है जब व्यक्ति इस ज्ञान को समझ लेता है और जीवन में उतार लेता है। सो अब अर्जुन और कंफ्यूज हो गया और अर्जुन कृष्ण से यह पूछता है, कर्मणः बुद्धि ज्यायसी, कि यदि आप कहते हैं कि कर्म से बुद्धि श्रेष्ठ है, कि जब तुम्हें यह ज्ञान हो जाता है तो तुम जीवन मृत्यु के चक्र से भी मुक्त हो जाते हो, तो फिर मुझे घोर कर्मणि में क्यों लगा रहे हैं? एक तरफ तो आप कह रहे हैं ज्ञान श्रेष्ठ है, फिर मुझे कर्म करने को कह ही क्यों रहे हैं? वर्स 1 चैप्टर 3, और इसी के साथ चैप्टर 3 की शुरुआत होती है। सो अब हम चैप्टर शुरू, 3 शुरू करने जा रहे हैं, जो अर्जुन के एक कंफ्यूजन के नए स्तर से शुरू होता है। और अर्जुन प्रश्न पूछता है कि जब आप कहते हैं कि ज्ञान श्रेष्ठ है तो मुझे कर्म करने के लिए क्यों कह रहे हैं? मैं तो खुद ही संन्यास लेना चाहता हूं, कर्म छोड़ना ही चाहता हूं। मिश्रित वाक्यों से प्रभु आप मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं। मिश्रित वाक्य, Verse two chapter three confuse हो रहा हूँ, कभी आप ज्ञान की बात करते हैं, कभी कर्म की। कृपा करके एक बात बताइए, कृपया मुझे एक बात बताइए जो मेरे हित की हो। कई बार जब इंसान बड़ा परेशान होता है और सामने वाला विश्लेषण करने लगता है तो इंसान कई बार कहता है कि अभी मेरी स्थिति नहीं है इतना गहरा समझने की, गूढ़ समझने की, आप तो मुझे बताओ मैं क्या करूँ। तो यही अर्जुन कह रहा है, आप मुझे एक बात बताइए क्या करूँ, मैं तो संन्यास लेना चाहता हूँ, मैं तो ज्ञान मार्ग पे जाना चाहता हूँ। और स्वतः है, स्वाभाविक भी है, जब भी व्यक्ति के अंदर सत्व बढ़ता है तो कई बार रज कम होता प्रतीत होता है, एक्टिविटी कम होने लगती है। ज्ञान जैसे जैसे बढ़ता है तो कई बार ऐसा लगता है कि व्यक्ति कर्म से थोड़ा दूर हटके intellectual discourse, intellectual discussions, intellectual planning policy की तरफ बढ़ने लगता है। तो अर्जुन यही कह रहा है कि मैं ज्ञान की तरफ क्यों ना जाऊँ, क्यों ना मैं कुछ भी ना करूँ, मैं कर्म क्यों करूँ। वर्स टू चैप्टर थ्री। अब भगवान अर्जुन के इसी प्रश्न का उत्तर दे रहे हैं और हम सबके ये प्रश्न, पिछले सेशन के बाद भी ये प्रश्न उठा था कि जब सत्व बढ़ता है तो अपने आप रज कम होता है और मन नहीं करता बहुत ज्यादा भागा दौड़ी करने का। सो अब भगवान कृष्ण का क्या उत्तर है उसको हम गौर से सुनते हैं। वर्स थ्री चैप्टर थ्री, कृष्ण कहते हैं द्विविधा निष्ठा अस्मिन लोके। इस लोक में दो तरह की लाइफस्टाइल्स हैं Arjun. There are two types of lifestyles. One for man of thoughts, second for man of actions. एक जो विचारशील मनुष्य के लिए है और दूसरी जो कर्मठ मनुष्य के लिए है। तो दो तरह की लाइफस्टाइल्स हैं। मैन ऑफ थॉट्स कौन होता है? जो इंट्रोवर्ट होता है, थिंकर होता है, who is always concerned about what is to be done. आप अपने ऊपर ये लेते जाइए और देखिए आप इनमें से कहां ज्यादा फिट हो रहे हैं। तो मैन ऑफ थॉट्स कौन होता है? इंट्रोवर्ट, अंतर्मुखी होता है, थिंकर होता है, उसका कंसर्न होता है क्या किया जाना है, प्लानर होता है। He is to go to person. कोई भी समस्या हो आप उसके पास जाइए। He walks on the path of knowledge, contemplative होता है, विचार करता है, मेडिटेटिव होता है, निवृत्ति मार्ग की तरफ उसका मन ज्यादा होता है। इसी को सांख्य कहा जाता है शास्त्रीय भाषा में। ज्ञान योग पर यह चलता है और ये इसके जीवन में मोक्ष का रास्ता यह है कि माया को हटा दो। माया को हटते ही अपने आप रास्ता मोक्ष की तरफ प्रशस्त होता है। याद कीजिए चैप्टर टू वर्स ग्यारह से अड़तीस, इसी पे बात चल रही है, एब्सोल्यूट रियलिटी पे बात चलती है। इसके अगर आप कुछ उदाहरण देखेंगे तो भगवान बुद्ध, महावीर, आदि शंकराचार्य ज्ञान मार्गी है।
अब भगवान कृष्ण दूसरे टेम्परामेंट की बात कर रहे हैं, दूसरी lifestyle, man of actions. They are extrovert, they are absolute executioner. उनको काम दे दीजिए, खट के एग्जीक्यूट कर देंगे। They are more concern about how things are to be done, कैसे किया जाना है। They are go getter, आप लक्ष्य दीजिए वो भेज देंगे। They are implementators, they walk on the path of action, they are action oriented, they are active people. प्रवृत्ति मार्गी हैं ये। इन्हीं को शास्त्रीय भाषा में योगी कहा जाता है। वो सांख्य है, ये योग है, और इसी को कर्म योग कहा जाता है। इनके लिए रास्ता है कर्म योग का, आसक्ति छोड़ो। इसी पे सेकंड चैप्टर में डिटेल में बात की भगवान कृष्ण ने 39 वर्ष से 58 के दौरान। इसके अगर आप उदाहरण लें, भगवान परशुराम, विवेकानंद जी, लोकमान्य तिलक जी, ये सब लोग इसके उदाहरण हैं। अब हो सकता है आप में से कई लोग किसी एक से रिलेट कर पा रहे होंगे, कई लोग किसी दूसरे से, और कई लोग दोनों से थोड़ा-थोड़ा रिलेट कर पा रहे होंगे। तो yes, there is a combination, अलग-अलग प्रोपोर्शन में लोग हो सकते हैं। सो, अब भगवान आगे कहते हैं, पर अर्जुन, मैं तुझे बचपन से जानता हूं और जो तेरा टेम्परामेंट है, तेरी जो लाइफस्टाइल है, वो एक्शन ओरिएंटेड है, मुझे कोई डाउट नहीं। पर अब हो ये रहा है कि ये जो शमशान वैराग्य तेरे अंदर आया है, क्योंकि कटु अनुभव जीवन के होते हैं कई बार, तो अंदर से एकदम से वैराग्य होता है, कोई रिश्ता वैसा नहीं चलता जैसा हम चाहते हैं वो चले, कोई परिस्थितियां ऐसी आ जाती हैं, तो इस शमशान वैराग्य या कटु अनुभवों के कारण अब तू कर्म त्याग करना चाहता है, तू संन्यास लेना चाहता है, तू सांख्य की तरफ जाना चाहता है, ज्ञान मार्ग पे जाना चाहता है, क्योंकि तेरे मन में अभी शमशान वैराग्य है। पर तू है तो मैन ऑफ एक्शन, और तू मुझसे पूछ रहा है कि मैं तुझे कर्म में क्यों ले लगा रहा हूं, क्योंकि अर्जुन तू मूलतः है ही मैन ऑफ एक्शन, तो मैं तुझे कहां लगाऊं। और अगर तुझे ये लगता है कि कुछ ना करना, संन्यास ले लेना इतना सरल है, बहुत ही सरल है, तो ये गलत है अर्जुन, ऐसा नहीं है। कभी तू कुछ ना करके तो देख। चाइना में एक विद्वान हुए हैं लाओत्से, उनके बारे में कहते हैं वो पैदा ही बुजुर्ग हुए थे, उसने बचपन में भी कोई मूर्खतापूर्ण बात नहीं करी, इतना विद्वान था वो, वो कुछ नहीं करते थे। तो एक व्यक्ति लाओत्से के पास पहुंचा चाइना में, उन्होंने कहा साहब मैंने आपका बड़ा नाम सुना है, मैं आपसे सीखना चाहता हूं, आप क्या करते हैं क्या नहीं करते। लाओत्से ने कहा मैं कुछ नहीं करता। तो उसने कहा बिना कुछ किए इतना नाम होता है आपका, चीन के सर्वश्रेष्ठ विद्वानों में आपका नाम होता है।
तो क्या मैं भी आपकी तरह कुछ नहीं कर सकता हूँ? लाओत्से ने कहा, बिल्कुल ना करें कुछ, आपकी मर्ज़ी, आपका जीवन। वो लाओत्से के पास में ही कुटिया में रुक गया। लाओत्से को फॉलो करता। सुबह घूमने जाता तो वो भी लाओत्से के साथ घूमने जाता। लाओत्से खाना खाता तो वो भी खाना खाता। लाओत्से गड्ढा खोदता तो वो भी गड्ढा खोदता। लाओत्से पशु धोता तो वो भी पशु को धोता। कई दिन बीते, लाओत्से ने एक शब्द भी नहीं बोला। अंततः उस व्यक्ति ने उससे कहा, जब लाओत्से खाना खा रहा था, आप तो कुछ बोलते ही नहीं है। लाओत्से ने एक शब्द भी उत्तर नहीं दिया और चुपचाप खाना खाने लगा। जब वो गड्ढा खोद रहा था, उसने फिर पूछा, आप तो कुछ बोलते ही नहीं है? लाओत्से ने फिर उत्तर नहीं दिया। ऐसे कई दिन बीते तो एक दिन लाओत्से ने उसे बुला के समझाया कि देखो, जब मैं खाना खाता हूँ तो मैं केवल खाना खाता हूँ, उसके अतिरिक्त मैं और कुछ नहीं होता। मेरा मस्तिष्क शून्य होता है, मेरा दिमाग शून्य होता है, मैं केवल खाना खाने वाला होता हूँ उस पल। जब मैं गड्ढा खोदता हूँ तो उस पल मैं केवल गड्ढा खोदने वाला होता हूँ। मैं जहाँ होता हूँ मैं केवल वहीं होता हूँ। पर तुम जब खाना खाते हो तो सोचते कुछ और हो, बैठते यहाँ हो, होते कहीं और हो मन से। सो एक्चुअली तुम कुछ नहीं नहीं कर पा रहे हो। कुछ नहीं करने का अर्थ है उस समय में स्थापित हो जाना। पर हम अपनी आदतों और अपनी वासनाओं के गुलाम हैं, इसीलिए यहाँ बैठे हैं और किसी चीज की याद आएगी और मन में वो बात चलने लगती। सो कुछ ना करना इतना सरल नहीं है। कुछ ना करना उस समय में स्थापित हो जाना है, मन को पूरा शून्य कर देना है। और ये करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि जैसे कर्म की परिभाषा है, कर्म का अर्थ होता है every thought, feeling, words and action. प्रत्येक थॉट, विचार, भावनाएँ, शब्द और कार्य, ये चारों ही तो वर्क है, कर्म है। तो इन चारों में स्थापित हो जाना उस पल में ही संन्यास है। सो कैसे? जब आप कोई विचार शून्यता में आप पहुँच जाएँ, अपने अपने विचारों पर कंट्रोल आप कर सकें, उसी को तो स्वामी कहते हैं। छह रिपुओं पे कंट्रोल कर लें, जो हमारे अंदर के छह शत्रु हैं, लालच, ईर्ष्या, क्रोध, बैर, मद, मोह, तो उसको हम स्वामी कहते हैं। जो अपनी भावनाओं और इंद्रियों पर कंट्रोल कर ले, उसी को तो हम ऋषि कहते हैं। जो मौन हो जाए, अपने शब्दों को कंट्रोल कर ले, हर शब्द उसके मुँह से तब निकले जब वो चाहे, भावना वेग, भावना वेग में नहीं निकल जाए कुछ, उसी को तो हम मुनि कहते हैं, मुनि। और हर कर्म उसका मन वचन कर्म से जुड़ा हुआ हो, उसी को तो हम योगी कहते हैं। तो स्वामी, ऋषि, मुनि, योगी, ये सब आर ग्रेट सेल्फ रेगुलेटर्स हैं ये। और कृष्ण अर्जुन को कह रहे हैं, तू ये सब एक साथ हो जाना चाहता है। बुद्ध को तो अपने ग्रह त्याग के बाद सात साल लग गए ये होने में, और तू एक पल में चाहता है कि मैं संन्यासी हो जाऊँ, सब छोड़ूं। तो कृष्ण कह रहे हैं ये भी इतना सरल नहीं है जैसा तू समझता है।
तो फिर ये आता कहाँ से है? ये स्थिति, complete regulation, complete self control की स्थिति आती कैसे है? ये जो कुछ ना करने की स्थिति कैसे आती? मैनेजमेंट के गलियारों में एक कहानी बड़ी प्रसिद्ध है। एक पेड़ के ऊपर एक कोयल बैठ के गाती थी और आराम से सुंदर गाना गाती थी। तो एक खरगोश वहाँ से आया, उसने बोला तुम्हारा जीवन बड़े मजे में है, क्या मैं भी ऐसे बैठ के बिना कुछ किए गाना गा सकता हूँ? कोयल ने बोला तुम्हारी जिंदगी है, बैठो और गाओ। खरगोश भी गाने लगा, आँख बंद करके गाना गाने लगा। थोड़ी देर में एक लोमड़ी आई, खरगोश को खा गई, कहानी खत्म हो गई। क्या सीखने को मिलता है इस कहानी से? कि यदि आप एक ऐसा जिंदगी चाहते हैं कि आप आराम से सुकून से अपनी पसंद का काम करते हुए सुरीली जीवन बिता दें आँख बंद करके, तो आपको यह श्योर करना होगा कि आप बहुत ऊपर जाके बैठे। अगर नीचे आप ये सब काम करेंगे तो आपको खत्म कर दिया जाएगा। अगर एक मजदूर चीफ सेक्रेटरी से पूछे कि शारीरिक श्रम तो मैं आपसे ज्यादा करता हूँ, आप राज्य के चीफ सेक्रेटरी हैं, सबसे सीनियर ऑफिसर हैं, तो आपको मुझसे ज्यादा वेतन क्यों मिलता है? तो जरा गूढ़ में हम देखने की कोशिश करें कि चीफ सेक्रेटरी में वो एक्सीलेंस आई कहाँ से? पूरे देश, पूरे राज्य के लिए वो प्लानिंग करते हैं, पॉलिसी बनाते हैं पूरे प्रदेश के लिए, सेक्रेटेरिएट में बैठते हैं, सोचते हैं पूरे राज्य के लिए, कंप्लीट ज्ञान मार्गीय काम है उनका। तो चीफ सेक्रेटरी ज्ञान मार्गी कैसे बन पाया? तो जरा हम देखें, कहीं भी एक्सीलेंस कहाँ से आती है? मेरिट और एक्सपीरियंस से आती है। मेरिट से मिलता है एक्सपोजर। वो व्यक्ति कभी ना कभी उसने आईएएस की परीक्षा निकाली होगी, मेरिट अपनी प्रूव की होगी, उसके बाद उन्हें एक्सपोजर मिला होगा नेशनल एकेडमी में, वहाँ उन्होंने दो साल का ट्रेनिंग किया होगा, एक्ट कर्म किया होगा, उसके बाद तीस साल का एक्सपीरियंस लिया होगा उन्होंने अपनी नौकरी में एज एन आईएएस, फिर से एक्ट हुआ, उसके बाद उस एक्सपीरियंस से उनको एक्सपर्टीज मिली होगी। एक्सपर्टीज मतलब एक ही काम को अवेयरनेस के साथ बार-बार करना, उस प्रैक्टिस से उनको एक्सपर्टीज मिली, ये भी एक एक्ट है। तो एक्सपोजर से एक्सपीरियंस मिला, एक्सपीरियंस से एक्सपर्टीज मिली और उस एक्सपर्टीज से एक्सीलेंस आया, जिसके लिए वो बैठ के पूरे राज्य के लिए आज पॉलिसी बना रहे हैं। पर उस एक्सपर्टीज के लिए, उस ज्ञान के लिए तीस साल का कर्म उसके गर्भ में है। अतः कर्म से भागना ज्ञान नहीं है, कर्म को साधना ज्ञान है। यही कृष्ण कहना चाहते हैं। कर्म से भागने से शांति नहीं मिलेगी, कर्म को साधने से शांति मिलेगी। इसी को डेस्टिनेशन सिंड्रोम कहते हैं कि जगह बदल दूँगा तो मेरा मन बहल जाएगा। जगह बदल देने से मन नहीं बदलता, केवल कॉन्शियस में जो बातें चल रही हैं वो अनकॉन्शियस में जाके छुप जाती हैं और वो बाद में हमें परेशान करती हैं।
महाभारत में यह प्रसंग अक्सर आता है। जब दुर्योधन और भीम की लड़ाई हुई और भीम ने दुर्योधन को बेईमानी से मार मार दिया तो बलराम बड़े नाराज हुए और भीम की हत्या करने के लिए गए। पर कृष्ण ने तुरंत बलदाऊ को रोका और उन्होंने कहा कि जब पांडव और कौरव दोनों आपसे मदद मांगने आए थे युद्ध के पहले, बलराम बलराम से कहा उन्होंने बलदाऊ से, तो बलदाऊ आपने कहा मैं तो तीर्थ यात्रा पे जा रहा हूँ, और आपने पूरे युद्ध से खुद को अलग कर दिया। अब युद्ध जब अपने निर्णायक क्षण पे है तो आप पुनः आकर ये नहीं कह सकते कि कौन सही है और कौन गलत है। और फिर कृष्ण ने एक इंपॉर्टेंट देशना की, जब धर्म और अधर्म का युद्ध हो रहा हो तब आप तटस्थ नहीं रह सकते, तब एकमात्र तीर्थ रणक्षेत्र होता है। सो कर्म से भागना किसी भी रूप में हमें ज्ञान को उपलब्ध नहीं कराएगा। कृष्ण बार बार इसी बात को बता रहे हैं। अतः कर्म या ज्ञान ऑप्शन नहीं है। दो लाइफस्टाइल्स हो सकती हैं, पर जीने में प्रोसेस क्या होगा वो हम समझ लें। कृष्ण ये कह रहे हैं कर्म या ज्ञान ऑप्शन नहीं है, ये दो लाइफस्टाइल्स एक दूसरे के ऑप्शन नहीं है। कर्म और ज्ञान है, या हम कहें कर्म से ज्ञान है। कर्म स्टेप वन है, ज्ञान स्टेप टू है। कर्म को ओवरलुक करके, कर्म को इग्नोर करके हम ज्ञान पर नहीं जा सकते। कर्म ही बारंबार खुद को संशोधित करने का मौका देगा और ज्ञान हमारे अंदर अवस्थित होगा। इसलिए हार्वर्ड हो या एमआईटी हो, दुनिया की सारी बेहतरीन यूनिवर्सिटीज वर्क एक्स मांगती हैं, उसके बाद वो आपको पढ़ाई के लिए एनरोल कराती हैं। कारण, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट आ जाएँगे तो आपके प्रश्न बचकाने हो सकते हैं, पर जब आप कर्म क्षेत्र से लौट के आएँगे आप पर्टिनेंट क्वेश्चंस पूछेंगे। इसीलिए आईएएस आईपीएस ट्रेनिंग में भी we have sandwich training program. Sandwich training क्या होते हैं? पहले एकेडमी में वो ट्रेनिंग लेते हैं थ्योरेटिकल, उसके बाद वो फील्ड पे जाएँगे और फील्ड पे जाने के बाद फील्ड से फील्ड के कर्म का अनुभव लेकर फिर से आएँगे और फिर एकेडमी में फिर से ज्ञान लेंगे। तो ज्ञान बिना कर्म के असंभव है। ज्ञान योग पहला स्टेप है, कर्म योग दूसरा स्टेप है। कई लोग इसको इस तरह से रखते हैं कि ज्ञान योग भी मोक्ष तक पहुँचता है और कर्म योग भी। ये गलत है। आदि शंकराचार्य ने अपनी कमेंट्री में इसको बार-बार स्पष्ट किया है कि कर्म ज्ञान योग का ही एक स्टेप है, ऑप्शनल नहीं है ये। So be in the field and have experience with awareness that will elevate us to higher. जैसे हम स्विमिंग पे कितने ही घंटों का कोर्स कर लें, एक साल भर हम स्विमिंग की थ्योरी पढ़ लें, पर हम जब तक पानी में कूदेंगे नहीं, तैरना नहीं आएगा। तो हर थॉट, फीलिंग्स, वर्ड्स, एक्शन उनके प्रति अवेयर हो जाएं, उनको आता हुआ देखें, उनके साक्षी बन जाएं। कैसे बनेंगे साक्षी? जैसे कोई विचार दिमाग में आए, आप खुद को कहिए, देखो अब ये आ गया ये विचार दिमाग, अब देखो ये मुझे इरिटेट करेगा, ये थॉट बार बार। आप देखिए कैसे वो थॉट आपको इरिटेट करता है, कैसे अब जब थॉट इरिटेट कर रहा है तो गुस्से की फीलिंग आ रही है, तो वो भी देखिए कि देखो अब मुझे गुस्सा आ रहा है और अब मैं कुछ खराब कटु बोलने ही वाला हूं, और उसके बाद अपने शब्द से वो मुंह से वो शब्द भी निकलता देखिए, देखो अब देखो मैंने गंदा बोला, अब देखो ये कितना कड़वा और चुभता हुआ शब्द मैंने मुंह से निकाला है। जब हम इसके साक्षी बन जाएंगे तो एक बहुत बड़ी घटना हमारे अंदर होगी, क्योंकि कुछ समय बाद अगर आप ये लगातार करेंगे, कुछ समय बाद आप नहीं कर पाएंगे, आप गलत बोल ही नहीं पाएंगे, क्योंकि ये जो भाव है, ये जो फीलिंग्स है, बड़ी संकोची होती है। अगर आपने गुस्से को आते हुए देख लिया तो गुस्सा छुप जाएगा। और इस तरह से जब आप बार-बार साक्षी हो जाएंगे, आपके मुंह से गलत शब्द निकल रहा है और आप खुद को कहें देखो ये देखो अब ये बोलेगा गलत, देखो अब निकलने वाला है, आप में वो ताकत ही नहीं बचेगी गलत बोलने की। क्यों नहीं बचेगी? क्योंकि जब आपको पता है वो शब्द अच्छे नहीं है, आपको नहीं बोलने चाहिए, बाद में आपको रिग्रेट होता है वो कर्म से, वो एक्शन से। तो क्या होगा जब बार-बार आप साक्षी बन जाएंगे तो आप ये नहीं कर पाएंगे, गलत नहीं बोल पाएंगे, सोच नहीं पाएंगे गलत। क्यों? क्योंकि हर व्यक्ति खुद को प्रेम करना चाहता है स्वाभाविक रूप से, और अवेयर कर्म हमें गलत करने से रोक देंगे। अगर हमने गलत किया तो हम खुद को प्रेम नहीं कर पाएंगे। इसीलिए जब हम गलत बोलेंगे, बार-बार गलत करेंगे, तो हमारी इमेज खुद की नजर में गिरेगी और हम खुद को प्रेम नहीं कर पाएंगे। और जब हम खुद को प्रेम नहीं कर पाते, इसी को डिप्रेशन कहते हैं। खुद को प्रेम करने में असक्षम होना ही डिप्रेशन है। और जब ये डिप्रेशन चरम पे पहुंचता है तो व्यक्ति आत्महंता बन जाता है। तो इसकी शुरुआत कैसे होती है? इसकी शुरुआत होती है अवेयर कर्मों से। So love yourself so that at least we should have one person loving us unconditionally always, come what may, दुनिया हमें कुछ भी कहे। और उसकी शुरुआत होती है जागरूक कर्म से, अवेयर एक्शन। जागरूक कर्म का स्वतः फल ही ज्ञान है। Knowledge is an automatic fruit of aware actions. तो कर्म योग अवेयर एक्शंस है। कर्म योग से चित्त शुद्धि होती है, चित्त शुद्ध हो जाता है। जब आपके गलत शब्द नहीं निकलेंगे मुंह से, गलत एक्शन नहीं करेंगे आप, गलत भाव नहीं आ रहे हैं किसी के भी प्रति, और गलत विचार तक नहीं मन में आएंगे, हो गई चित्त शुद्धि। और चित्त शुद्धि हमें ज्ञान योग्यता प्राप्ति देती है। एक शुद्ध चित्त का व्यक्ति जब गीता पढ़ता है तो उसे तुरंत समझ में आता है, पर अशुद्ध चित्त का व्यक्ति गीता नहीं समझ पाएगा, कोई भी ग्रंथ नहीं समझ पाएगा, क्योंकि उसका चित्त ही शुद्ध नहीं है। वो हर चीज के गलत मीनिंग निकालेगा। जैसे मर्फीज लॉ है मैनेजमेंट में, a communication will always be understood in the worst possible manner. तो उसका सबसे खराब अर्थ जो होगा वो निकालेगा, क्योंकि उसका चित्त अभी शुद्ध नहीं है, उसका चश्मा ही गलत है, तो जो देखेगा गलत होगा। अशांत चित्त गूढ़ ज्ञान नहीं समझ सकता, इसीलिए ज्ञान योग्यता प्राप्ति के लिए कर्म is must. Verse 4 में भगवान स्पष्ट कहते हैं, न कर्माणाम अनारंभात, कर्म को शुरू ही न करना निष्कर्म नहीं है। Let's not confuse, जो कर्म कर ही नहीं रहे हैं, अगर वो कहें कि हम निष्कर्म कर रहे हैं, नहीं, वो नहीं कर रहे हैं, ये दोनों एक बातें नहीं है। Non action is not unaction, अकर्मण्यता निष्कर्म नहीं है। मैं भाग जाऊं तो मैं संन्यासी नहीं बनता। कर्म त्याग या छोड़ दूं, कर्म त्याग संन्यास नहीं है। वर्स 5 Chapter 3। और संभव ही नहीं है, एक क्षण के लिए संभव नहीं है कि इंसान कर्म छोड़ दे। क्षणम अपि गीता कहती है, वर्स 5 Chapter 3, एक क्षण के लिए भी नहीं संभव है। आप कुछ ना कुछ तो करेंगे ना, कुछ नहीं करेंगे सो जाएँगे, तो सांस तो लेंगे, वो भी कर्म है, सपना तो देखेंगे, थॉट भी कर्म है, शरीर ही खत्म हो जाएगा यदि आप नहीं कर्म करेंगे। एक ऐसे व्यक्ति का सोचिए जो कर्म ना करे, मतलब ना उसके मन में अं-, अंदर कोई थॉट हो, ना फीलिंग हो, ना वर्ड है, ना एक्शन है, ये तो मृत्यु है, तो शरीर खत्म हो जाएगा। वर्स 5 Chapter 3। तो फिर कृष्ण और डिटेल में अर्जुन को समझाते हैं कि मैं तुम्हें कर्म का क्यों कह रहा हूं, क्योंकि तुम्हारे साथ क्या होगा मैं बताता हूं। कृष्ण कहते हैं कि चार तरह के लोग होंगे इस दुनिया में। कुछ लोग होते हैं, आप अपने आसपास भी देखिए, आपको ऐसे कई लोग मिलेंगे। कुछ होते हैं जो बाहर से भी संन्यासी होते हैं और अंदर भी संन्यासी होते हैं। या हम उल्टा चले चलिए, कुछ लोग बाहर से संसारी होते हैं और अंदर से भी संसारी होते हैं। तो कुछ लोग अंदर से भी संसारी हैं, बाहर से भी संसारी हैं, इनको हम कहेंगे गृहस्थ। कुछ लोग बाहर से तो संसारी होंगे पर अंदर से संन्यासी होंगे। वो घर में रहेंगे, टीवी देखेंगे, सबके साथ बैठेंगे, पर घनघोर सन्यास उनके अंदर होगा, कर्म सन्यास होगा उनके अंदर। इन्हीं को वानप्रस्थी कहते हैं। कुछ लोग होंगे जो बाहर से भी संन्यासी हैं, अंदर से भी संन्यासी हैं, इन्हीं को हम संन्यासी कहते हैं।
और कुछ लोग होंगे जो बाहर से तो संन्यासी हैं पर अंदर से संसारी हैं। तो जो बाहर से संन्यासी हैं पर अंदर ही अंदर सं, संसारी हैं, इन्हीं को भगवान कृष्ण ने कहा वर्स सिक्स मिथ्याचारी, हिपोक्रेट। तो he said अर्जुन तुम हिपोक्रेट बन जाओगे क्योंकि तुम बाहर से तो संन्यासी बन जाओगे पर अंदर तुम्हारा योद्धा वो वैसा का वैसा ही रहेगा। भाग के जाओगे कहाँ अपने दिमाग से? सो, इसीलिए you will become a hypocrite, क्योंकि मैं, तुम वहाँ भी यही सोचोगे, man is where his mind is, मनुष्य वही होता है जहाँ उसका दिमाग होता है। इसीलिए आप देखिए कई लोग जिस भी देश में होते हैं कई कारणवश वो उनको उस देश से बाहर जाना पड़ता है, कहीं और नौकरी करते हैं। पर हम ऐसे सैकड़ों लोगों को जानते हैं जो कहीं और दूसरे देश में जाके बस गए हैं, आज दूसरी जनरेशन हो गई है, उनका तन भले प्रवासी हो चुका हो पर उनका मन आज तक प्रवासी नहीं हुआ। उनका मन आज भी हिंदुस्तान में रमता है। वो आज भी भारतीय संस्कृति सभ्यता को बढ़ाने के लिए, भारतीय मूल्यों को अपनाने के लिए प्रयास करते हैं। बाबर ने सारी भारत जीत लिया पर समरकंद नहीं जीत पाया। वो वहाँ का था, उसे उसको जीतना था और उसका सपना कभी पूरा नहीं। सो, आदमी वही होता है जहाँ उसका मन होता है। सो, संन्यास का अर्थ फ्रीडम इन एक्शन है, अपने कर्मों में फ्री हो जाना, अपने मूड का स्वामी होना। मैं निर्धारित करूँगा कब गुस्सा हूँ कब खुश हूँ। मेरी प्रसन्नता किसी भी वस्तु पर निर्भर नहीं करती, ना किसी व्यक्ति पर निर्भर करती है। मैं किसी से भी अप्रभावित रहता हूँ। फ्रीडम इन एक्शन, इसको हम संन्यास कहेंगे या निष्कर्म कहेंगे या ज्ञान कह सकते हैं। किंतु फ्रीडम फ्रॉम एक्शन, ये तो अकर्मण्यता है, ये तो मक्कारी है, एक्चुअली प्रोकास्टिनेशन है, फ्रीडम फ्रॉम एक्शन। तो कई लोग इस तरह से गीता पढ़ के इसकी वर्सेस उठा के कुछ नहीं करने के लिए बताते हैं, देखिए भगवान ने कहा कुछ संन्यास, तो ये संन्यास सर्वश्रेष्ठ ज्ञान है, पर संन्यास वो नहीं है। इसलिए फिर कृष्ण आगे कह रहे हैं, इसलिए फालतू की बातें बंद करो और अवेयर होके कर्म करो। Be aware of your every thought, feelings, words and action. इससे क्या होगा? जब आप अनअवेयर होके कर्म करेंगे तो माइंड डिस्ट्रैक्टेड होता है। अनअवेयर व्यक्ति का माइंड कैसा होता है? जो अपने thought, feeling, words and action के लिए नहीं होता। अब वो बैठा हुआ है, उसको टीवी पे कुछ दिख गया, कोई खबर आ रही है, अब वो उसी खबर के बारे में सोचना लगेगा, दुनिया में क्या हो रहा है, फिर उसी खबर को व्हाट्सएप पे मेल कर देगा, फिर वो थोड़ा सर्च करेगा, लोगों को भेजेगा, उस पर बात करेगा, पूरा ही फजूल है, आधा घंटा वो यूँ ही बर्बाद करेगा। ये कहानी शुरू कहाँ से हुई थी? उसकी आँखों ने कुछ देखा और उसी के पीछे पीछे मन चल गया, उसके पीछे पीछे उसकी उंगलियाँ चलने लगी, उसके एक्शन वैसे हो गए। तो क्या हुआ? ऑर्गन्स ऑफ परसेप्शन ने मन को इनपुट दिया, मन ने ऑर्गन्स ऑफ एक्शन को डायरेक्शन दी और पूरा टाइम वेस्ट हो गया। जैसे बैठे बैठे उठा के मोबाइल चेक करने लगे थोड़ी थोड़ी देर में फॉर नो रीजन।
इंद्रियों का गुलाम होता है ऐसा mind. It is called wrinkles in the mind. ये माइंड के रिंकल्स होते हैं। पर जब अवेयर व्यक्ति होता है, उसका माइंड फोकस्ड होता है, उसे पता है क्या करना है। सुबह उठते ही उसे पता है दिन भर में क्या करना है। ये सच अ क्लैरिटी। वो दिन भर का प्लान उसके पास है कि मैं आज क्या क्या करूँगा। न केवल ये प्लान है उसके पास कि आज मैं क्या करूँगा, उसके पास ये भी प्लान है आज मैं कैसा रहूँगा। आज मैं बिल्कुल पीसफुल रहूँगा, आज मैं मेरे thoughts, feeling, words and action को ऑब्जर्व करूँगा। किसी भी हालत में मैं भावावेश में आके ना कुछ बोलूँगा ना मैं कुछ करूँगा। मैं कैसे रहूँगा और मैं क्या करूँगा, इसका पूरा प्लान उसके पास सुबह ही है। Focused mind. अब क्या हो रहा है, उसने टीवी पे कुछ देखा, क्योंकि उसके पास बहुत काम है करने के लिए, तो उसने टीवी की तरफ इशारा करके बोला छोड़ो यार, फालतू का काम है ये सब, और फिर अपने काम में लगा वो। ठीक, उसने अपने माइंड को डायरेक्ट किया किस दिशा में, उसने अपनी आँखों को अपनी बुक में लगाया, अपने टारगेट के लिए लगाया, तो ऑर्गन्स ऑफ परसेप्शन, उसकी आँखें टारगेट की तरफ देखने लगी, थॉट्स टारगेट किया है, ऑर्गन्स ऑफ एक्शन भी उस तरफ बढ़ा, और उसी माइंड को हम भगवान कृष्ण कहेंगे रिंकल फ्री माइंड। तो रिंकल, रिंकल फ्री कपड़े पहने ना पहने, रिंकल फ्री माइंड रखना जरूरी है। तो कैसे करें? Give it something higher to focus. दिमाग को कुछ हायर दीजिए फोकस करने के लिए। क्या हायर हो सकता है? किसी को टूट के प्यार कीजिए, एक बड़ा लक्ष्य बना लीजिए, देश को प्यार कीजिए, समाज को प्यार कीजिए, मानवता के लिए कुछ कीजिए, जस्टिस के लिए लड़ाई कीजिए, अपने से ऊपर कुछ उद्देश्य बनाइए। अपने आप आप देखेंगे कि माइंड फोकस होने लगे। तो अब कृष्ण से अर्जुन पूछता है, फिर मैं कौन सा कर्म करूँ? मैं समझ गया कि कर्म तो करना पड़ेगा, अब डिस्कशन खत्म कि कर्म तो करना पड़ेगा। अर्जुन हैंस प्रूव्ड, क्यों कर्म करूँ, उत्तर मिल गया। पर अब प्रश्न आता है कौन सा कर्म करूँ? तो भगवान कहते हैं वर्स 8 चैप्टर 3, नियतम कर्म कुरु, जो तेरे लिए नियत कर्म है अर्जुन वो कर। नियत कर्म का क्या मतलब? स्वधर्म। गीता व्याख्यान माला में ही हम इस पे डिटेल में चर्चा कर चुके हैं पहले। स्वधर्म, तेरा स्वधर्म कर। फिर मैं पता कैसे लगाऊँ स्वधर्म? तो तुरंत कागज पेन उठा लीजिए अगर आपके पास हो तो। चार प्रश्न हम आपको बता रहे हैं अभी, यू यू स्वधर्म पता लगता है। क्वेश्चन नंबर 1, लिस्ट बनाइए। What do I love the most? मैं किस काम को करने में मुझे सबसे ज्यादा मजा आता है? I really enjoy doing it. एक एक पल जी लेता हूँ मैं जब वो करता हूँ। लिख लीजिए, 5-10 पॉइंट लिख लीजिए, जो जो दिमाग में बातें आ रही हैं। क्वेश्चन नंबर 1, क्या क्या काम करने में मुझे मजा आता है? समय ऐसे पलक झपकी झपकते हुए बीत जाता है। अब क्वेश्चन नंबर 2, What are my most strong areas, मेरे सबसे स्ट्रॉन्ग एरियाज क्या है? What are my gifts from God, what are my blessings, am I good at communication skills, am I good at networking, उसको लिख लीजिए। What am I good at, मेरी ब्लेसिंग्स। दो क्वेश्चंस हो गए। अब तीसरा question, what world can pay. अब इन दोनों को मिला के देखिए दुनिया क्या पे कर सकती है। मैं इसमें से कौन सी चीज चुनूं कि दुनिया इसका अच्छा पैसे देगी मुझे। क्वेश्चन नंबर थ्री, जहाँ आप उसको एज ए प्रोफेशन ले सकें। Question number three, will world pay for it. चौथा, व्हाट वर्ल्ड नीड्स, आज दुनिया को आवश्यकता किस चीज की है, उसको भी लिख लीजिए। आज दुनिया को किन किन चीजों की आवश्यकता है। जब आप इन चारों प्रश्नों को लिखेंगे तो अगर क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री को आप मिला के अपना जीवन बढ़ा रहे हैं तो इट इज कॉल्ड करियर, रजस। ये करियर हो गया। करियर कैसा होना चाहिए आपका? आपकी ब्लेसिंग्स होनी चाहिए, आपको करने में आपके गिफ्ट्स जो आपको परमात्मा ने आपको स्ट्रेंथ दी है वो होनी चाहिए आपके में। You are blessed with certain strength, वो उसकी मैरिज होनी चाहिए आपको जो काम you love to do it. And तीसरा, world should pay it also, दुनिया उसके लिए पैसा भी दे आपको। इससे अच्छा क्या हो सकता है? इट्स अ करियर, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? आप क्रिकेटर बनिए, आप फील्ड में जाइए, सेल्स में जाइए, व्हाटएवर, रजस है ये करियर, मतलब पहले मैं फिर आप, मैं पहले खुद का देखूँ फिर आपका देखूँ। अब आप आ जाइए, अगर आपका क्वेश्चन नंबर वन, टू और थ्री जोड़ दें आप, वन, टू और फोर जोड़े, लव प्लस ब्लेसिंग्स प्लस दुनिया को आज किस चीज की आवश्यकता है। अब ये हो गया सत्व गुण, भले दुनिया इसके लिए पैसा ना दे, महात्मा गांधी। अब ये एक कॉलिंग है, कैलाश सत्यार्थी जी, ये उस कॉलिंग है, पहले आप फिर मैं। और अगर ये चारों एक साथ मिल जाएँ तो, तो जीवन का मिशन है। आप समय के इतिहास पर रेत की, समय की रेत पे निशान छोड़ के जाएँगे, हर पल जिएँगे। इसलिए भगवान कृष्ण आगे कहते हैं स्वधर्म निधनम, अगर अपने धर्म में अपनी इन चारों चीजों को एक साथ जीते हुए तुम मर भी जाओगे तो भी सुकून से मरोगे कि मैंने वो किया जिसके लिए मैं पैदा हुआ था। तुम्हें कोई ग्लानि, कोई गिल्ट, कोई परेशानी नहीं होगी। वर्स 35 चैप्टर 3, स्वधर्म निधनम परमात सफल, एक और शब्द आता है, यदि तुम किसी दूसरे के धर्म में सफल भी हो गए उससे भी बेहतर है अपने धर्म में मर जाना, क्योंकि दूसरे के धर्म में, किसी दूसरे के सपने को तुम जी रहे हो। आज तुम वो काम कर रहे हो जिसमें तुम्हें मजा नहीं आ रहा, बहुत पैसा तुम भले कमा रहे हो पर यार लाइफ में हैपनिंग नहीं है, लाइफ एक मशीन बन के रह गए हो ऐसा लगता है। सो थिंक। इसीलिए आगे भगवान एक बहुत लाउड स्टेटमेंट कहते हैं, he says listen to me. जैसे कोई कहता है ना किसी को पकड़ के झकझोर के, लिसन टू मी, कर्म भी मुच्यते, मेरी बात सुनोगे तो कर्म बंधन से मुक्त हो जाओगे। वर्स 31 चैप्टर 3, कर्म भी मुच्यते।
तो आप कर्म से मुच्यन्ते, फ्री हो जाओगे आप। अगर आपने ये सुना, क्या सुना? स्वधर्म करा तो। अन्यथा फिर भगवान कहते हैं if you don't listen to me, और तुम मेरी बात नहीं सुनोगे, अचेतसः नष्टानः, नष्ट हो जाओगे। ऐसे अचेतन लोग नष्ट ही हो जाते हैं if you don't listen to me. Verse 32 chapter 3। तो भगवान ने बहुत लाउड एंड क्लियर इस बात को उठाया कि आप अपने स्वधर्म का पालन। फिर अर्जुन एक और महत्वपूर्ण प्रश्न पूछता है। चलिए ये भी मान लिया, पहला प्रश्न हो गया क्यों कर्म करूं, क्लियर है, करना ही पड़ेगा। फिर उसने पूछा कौन सा कर्म करूं? स्वधर्म करो। कैसे पता लगाऊं स्वधर्म? ऐसे पता लगाओ स्वधर्म। ये चारों प्रश्न का उत्तर दो। अब अर्जुन पूछता है फिर वो जो कर्म है मेरा स्वधर्म है, अब मैं उसको कैसे करूं? How to act. मानो अर्जुन सारी मानवता के बिहाफ पे प्रश्न पूछता हो, सबके लिए वो प्रश्न पूछा, पूछ रहा है। ये स्वधर्म भी है तो मैं कैसे करूं? तो स्वधर्म में हमने दो देखे, या तो रजस होगा जिसको हम करियर कहेंगे, पहले मैं फिर आप, या तो सत्व होगा जिसको हम कॉलिंग कहेंगे, अंदर से कॉलिंग आती है, पहले आप फिर मैं। तो भगवान आगे कहते हैं कि अर्जुन कैसे करो इन दोनों कर्मों को, भले रजस हो या सत्व हो, यही कर, करने योग्य कर्म है, तमस नहीं किया जाएगा, वो निषिद्ध है। ठीक। सो जब आप स्वधर्म करेंगे तो किस, कैसे करें? तो भगवान एक नया शब्द कॉइन करते हैं, वर्स 9 चैप्टर 3, यज्ञ रूप कर्म करिए, यज्ञार्थ कर्मणः, यज्ञ के रूप में कर्म कीजिए। हम लोग एक पॉज लें यहां और सोचें, हम लोग घरों में हवन करते हैं, यज्ञ करते हैं, क्यों करते हैं? एक वेदी सजती है, उसमें आहुति देते हैं। एग्जैक्टली ये उसी का मेटाफर है, ये उसी का रिप्रेजेंटेशन है, ये उसी ज्ञान योग का कर्म में अब एक्सप्रेशन है। वो क्या एक्सप्रेशन है? तो यज्ञ भावना क्या है थोड़ा समझ लें। थ्री फोल्ड फीचर्स, यदि हमारे किसी भी कर्म में ये तीन चीजें होंगी तो कर्म भगवान कृष्ण के अनुसार यज्ञ भावना का कर्म है। तो आप जो भी काम कर रहे हैं, अभी भी कर रहे हैं, सेशन भी अटेंड कर रहे हैं, या जहां भी नौकरी कर रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं, उस कर्म को सोचिए और सुन लीजिए। पहला, स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन, 100% स्वाहा। जब आप पूरी डेडिकेटेड होकर एफर्ट्स लगाते हैं तो पहली शर्त 100% एफर्ट्स, मक्कारी की कोई गुंजाइश नहीं।
स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन जिसमें होता है, हंड्रेड परसेंट एफर्ट, स्वाहा। दूसरा, ऑफरिंग टू हायर, स्वार्थी उद्देश्य से नहीं, किसी खुद से बेहतर उद्देश्य से। अगर मैं नौकरी भी कर रहा हूं तो let me work for higher. Higher is what? The organisation itself. अगर मैं बिजनेस कर रहा हूं, let me work for higher. Higher is what? Customers. Offering to higher, आहुति हायर को करके एड्रेस करके दो। आहुति मींस कर्म। और तीसरा, तीसरा factor, lead to service of many, कई लोगों का उसमें भला होता हो, ज्यादा लोगों का भला हो, केवल मेरा ही घर प्रॉस्परस ना हो, ज्यादा लोगों का भला हो। सो ये तीन कर्म जब मैं करता हूं, अगर मैं घर में हाउसवाइफ हूं, खाना बनाती हूं, तो क्या मैं बाहर कई लोगों को, जानवरों को कुछ खिला रही हूं? बाहर कितने लोगों को मैं वो रोटी जो बनाती हूं खिला देती हूँ, कितनों को पानी पिला देती हूँ, कितना प्लांट्स बाहर में प्लांटेशन कर रही हूं, मैं वातावरण को कितना अच्छा रख रही हूं। Lead to the service of many. So ये तीनों, spirit of dedication, offering to higher and lead to the service of many. अब एक एक करके थोड़ा थोड़ा समझ लें। स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन का मतलब I will, मैं करूंगा सौ परसेंट, संकल्प मेरा। This is one. Offering to higher का मतलब आहुति। तो जब भी हम यज्ञ में, हवन में आहुति देते हैं, हम क्या कहते हैं? हम आहुति देते समय कहते हैं इदम नमम, इदम यह न नहीं है, मम मेरा, मैं देता हुआ दिखता हूं पर यह मेरा नहीं है, मैं निमित्त मात्र हूं, इसका साधन मात्र हूं। तो जहां स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन संकल्प है, ऑफरिंग टू हायर में खुद को केवल साधन मानना है। What does that mean? क्या ये ऑफरिंग टू हायर थोड़ा जटिल कंसेप्ट लगता है? जरा हम सोच के देखें। हम इस पे क्या है हायर? गॉड, नेशन हो सकता है कई लोगों के लिए हायर, ह्यूमैनिटी हो सकती है, जीवों की सुरक्षा हो सकती है, जस्टिस के लिए लड़ाई हो सकती है, प्रेम के लिए लड़ाई हो सकती है। That is service to higher. And last is lead to service of many. तो जब हम इस भावना से काम करते हैं कि सबका हित हो, वसुधैव कुटुंबकम का हित हो, तथास्तु परमात्मा कहता है, तथा अस्तु ऐसा ही हो, दाई विल, समर्पण कर दें हम वहां जाके। तो संकल्प हो गया स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन, साधन मात्र हो गया ऑफरिंग टू हायर, एंड समर्पण हो गया lead to the service of many, thy will.
not my will in that, अपने आप होने लगेगा। अब एक प्रश्न जो इसमें कई बार पेचीदा होता है, वो सब तो हम समझ गए, पर ये जो कर्म यज्ञ भावना से कर्म करें कि मैं केवल एक इंस्ट्रूमेंट बन जाऊँ, साधन मात्र, निमित्त मात्र, ये शब्द नया आया है अपने डिस्कशन में। भगवान कह रहे हैं तुम निमित्त मात्र कर्म करो, निमित्त मात्र बन के कर्म करो। तो ये कैसे होता है? Is it feasible being निमित्त मात्र ओनली, नॉट डूइंग, केवल एक माध्यम बन जाए, साधन बन जाए? Yes, it is very much feasible. अगर आप देखें तो पूरे हिंदुस्तान की सारी सिविल सर्विसेज इसी तरह से तो काम कर रही हैं। कैसे सिविल सर्विसेज से काम करती हैं? उनके यहाँ एक प्रिंसिपल होता है, एनोनिमिटी का प्रिंसिपल। इसका क्या मतलब? आपने किसी भी जिले का कलेक्टर का फोटो देखा है कभी किसी होर्डिंग पे? नहीं। होर्डिंग पे हमेशा मंत्रियों के फोटो होंगे, नेताओं के फोटो होंगे, जबकि जिला कौन चला रहा है इफेक्टिवली? कलेक्टर। क्यों? क्योंकि कलेक्टर तो निमित्त मात्र है, he is just an instrument of execution. ये देश देश की जनता का है, जनता ने मंत्री चुने, सरकार चुनी, तो ये लोग हैं जो जनता है और ये वो लोग हैं जो उनके प्रतिनिधि हैं। देश में क्या करना है ये निर्धारित करेंगे, व्हाट मंत्री निर्धारित करेगा, हाउ टू एग्जीक्यूट वो ब्यूरोक्रेसी करेगी। तो ब्यूरोक्रेसी का क्या काम है? निमित्त मात्र होना। इसीलिए आप देखिए ब्यूरोक्रेसी तन मन धन से पूरा प्रयास करती है कि एनोनिमिटी का प्रिंसिपल लागू करें अपने जीवन में। प्रधानमंत्री हिंदुस्तान के कह भी चुके हैं कि फेसबुक पे जब भी आप अपना ब्यूरोक्रेट हैं, अगर आप ब्यूरोक्रेसी में हैं आप, तो अगर आप फेसबुक पे कुछ अपलोड कर रहे हैं तो अपना फोटो मत डालिए, स्कीम बताइए, सरकार की कौन सी स्कीम आपने लागू की, उससे कितने लोग बेनिफिटेड हुए, क्योंकि आपका काम केवल यही है, बी अ इंस्ट्रूमेंट। और अगर आपको उसका और दूसरा, और वास्तव में इस देश में जितनी भी महान आपने संरचनाएँ देखी हैं वो कभी ना कभी तो किसी ब्यूरोक्रेट ने सोची होगी। बड़े-बड़े पुल, बड़ी-बड़ी योजनाएँ जो आज आप देखते हैं इस देश में, कहीं ना कहीं किसी सेक्रेटरी के दिमाग में वो योजना आई होगी, मंत्री ने अनुमति दी होगी और धरातल पे आई होगी। पर अगर आप उस ब्रिज के पास जाएँ और बड़ा सा बोर्ड देखें तो उस बोर्ड पे उस सेक्रेटरी का नाम नहीं होगा, उस कलेक्टर का भी नाम नहीं होगा, उस बोर्ड पे केवल उस मंत्री का नाम होगा जिसने इनॉग्रेशन किया। एनोनिमिटी। लाखों करोड़ों सिविल सर्वेंट खप गए तो ये महान देश बना है। एनोनिमस, हम जानते भी नहीं आज उनका नाम। नेक्स्ट, अगर आप इसको और ब्रॉडर एस्पेक्ट में देखना चाहें तो पूरी कायनात को देखिए। Creation is seen but creator is anonymous. Creation देखा जा सकता है पर किसने बनाया क्या आप उसे देख सकते हैं? परमात्मा खुद निमित्त मात्र बना हुआ है।
निमित्त कारण है वो। Least policing is best policing, हम हमेशा कहते हैं। अगर पुलिस का जवान डंडा फटकारता हुआ सड़क पे दिख जाए तो अच्छी पुलिसिंग नहीं है। अच्छी पुलिसिंग तो वो है दूर दूर तक एक पुलिस वाला नजर ना आए और सब लॉ अबाइडिंग सिटीजन बन के चले, इसका मतलब पुलिस ने अपना काम कर दिया है। Least managing is best managing. सबसे सफल मैनेजर वो है जिसके कैबिन में एक व्यक्ति भी ना आता हो, पूरा दिन भर उसके कैबिन में कोई आता ही नहीं है, कुछ नहीं पूछना है किसी को, और एफिशिएंसी एंड इफेक्टिवनेस 100% चल रही है। Best manager, least management. प्रधानमंत्री भी बार बार कह रहे हैं least governance and most government, least government and most governance. So निमित्त मात्र से आप सबॉर्डिनेट हैं, आपका काम है अपने बॉस को राय देना, राय दीजिए, वो माने ना माने वो आपका कोई काम नहीं, निमित्त मात्र। कई लोग कहते हैं मेरी राय नहीं मानी तो अब मैं राय नहीं दूंगा, ये नहीं करना। So if you can be the instrument, और देखिए हमने देखा है कि we can be the instrument of law of land, हम देश के कानून के इंस्ट्रूमेंट तो बन ही रहे हैं, बनते ही हैं, उसी अनुसार काम करते हैं। So if I can be the instrument of law of land, why can't I be the instrument of law of Lord? तो हम इस कॉस्मिक लॉ के इंस्ट्रूमेंट क्यों नहीं बन सकते? फूड फॉर थॉट, ये विचारणीय प्रश्न है। अब गीता आगे बढ़ती है। So what is this law of cosmos? ये क्या है जो कॉस्मिक लॉ है जिसकी बात भगवान कर रहे हैं, जिसमें निमित्त मात्र बन जाएं? ये कैसे काम करता है? ये पूरी सृष्टि परमात्मा का यज्ञ है, पूरी सृष्टि परमात्मा का यज्ञ ही तो है। और अगर आप देखें तो इस सृष्टि की कायनात का हर जर्रा जर्रा अपना गुणधर्म निभा रहा है, स्वधर्म निभा रहा है। वर्स 10 Bhagavad Gita, प्रजापति ही पुरा सह यज्ञाः, ये पूरी कायनात प्रजापति ब्रह्मा का यज्ञ है। केवल इंसान हर कर्म करने से पहले पूछता है मुझे क्या मिलेगा, कायनात में कोई नहीं पूछता। जब से हमारी स्पीशीज आई है बस ये पहला प्रश्न आया है, और यही शायद बुद्धि से हमने सीखा भी है कि मुझे मिलेगा क्या ये सब करने से। तो जरा हम प्रकृति में देखते हैं, हवा को बहने से क्या मिलता है, सूरज को क्या मिलता है चमकने से, पृथ्वी को घूमने से क्या मिलता है, कोयल को चहकने से क्या मिलता है, फूल को महकने से मिलता क्या है। अगर आप गहराई में देखेंगे तो आपको लगेगा एक ही चीज मिलती है, आत्मसंतुष्टि। स्वधर्म का पालन करते हैं। सब यज्ञ भावना से लगे हुए, एक चींटी से लेकर हाथी तक, एक चींटी, मधुमक्खी, हर चीज अपनी यज्ञ भावना से लगी हुई है। All are performing unconditionally their swadharma, their duties. निष्काम, निर्मम, निरअहंकार, नो आइनस, चींटी में कोई आइनस नहीं है, कोई माइनस नहीं है, और नो बाउंडिंग डिजायर्स। निष्काम, निर्मम, निरहंकार काम कर रहे हैं। पर केवल इंसान बार बार पूछता है Out of the perverted intellect, जो हमारे पास परवर्टेड इंटेलेक्ट है उससे हम पूछते हैं क्या मिलेगा, और इस कारण इतनी ज्यादा आसक्ति से काम करते हैं कि आधे काम तो करते ही नहीं है, क्योंकि क्या मिलेगा इसके बाद। इसी कारण परमात्मा ने, जैसा कुरान और बाइबल कहती है, पैराडाइज से हमें नीचे फेंक दिया। We were thrown out of paradise because हमने इस बुद्धि का गलत उपयोग करना चालू किया। इसीलिए आप देखेंगे अक्सर इंसान, वैज्ञानिक आज बताते हैं, इंसान इस प्लेनेट का सबसे यूजलेस स्पीशीज है। मधुमक्खी खत्म हो जाए तो कुछ सालों में ये ये पूरा ग्रह खत्म हो सकता है, पर अगर इंसान खत्म हो जाए तो कुछ सालों में ग्रह और अच्छा हो जाएगा। आप इस पर और गूगल पर रिसर्च कीजिए। हम सबसे यूजलेस क्रीचर हैं। क्यों? क्योंकि हम यज्ञ भावना से कर्म नहीं करते। इसीलिए देखिए हमने इस प्लेनेट की क्या हालत कर दी है। इसीलिए आप देखिए प्लेनेट की यह हालत करने के बाद इंसान इंस्पायर होने नेचर में जाता है, पर कभी नेचर इंस्पायर होने इंसान के पास नहीं आता। हमेशा लेसर ही ग्रेटर के पास जाता है इंस्पायर होने के लिए। नेचर तो इंसान के पास आके और कुमला जाता है मनुष्य की संगत में। और अगर हम वैज्ञानिक रूप से देखें तो अगर ये प्रश्न जो हम बार बार पूछते हैं, मुझे क्या मिलेगा, मुझे क्या मिलेगा, यही प्रश्न अगर वो इलेक्ट्रॉन पूछ ले जो अरबों सालों से घूम रहा है न्यूक्लियस के चारों तरफ, कि मुझे क्या मिलेगा घूमने से, और वो घूमना रोक दे तो इस क्षण पूरी कायनात राख हो जाए। तो जो प्रश्न हम पूछ रहे हैं वो कायनात का नेचुरल प्रश्न नहीं है, यह हमारे परवर्टेड इंटेलेक्ट से आता है। इसका कतई मतलब नहीं कि लक्ष्य नहीं होना चाहिए। इसका मतलब यह है एक लक्ष्य निर्धारित कीजिए और फिर पूरी ताकत से उसमें भिड़ जाइए, जो मिलेगा देखेंगे। योग क्षेम बात की बात है, पहले एफर्ट तो लगाएं, सेल्फलेस एफर्ट लगाना शुरू करें। हर कदम पे ना रुक रुक के पूछें क्या मिलेगा क्या मिलेगा। So we are not an island, we are a continent, part of a continent. कैसे हम एक बीज से पेड़ बने? हम ऐसे ही तो नहीं आए थे ना धरती पे, हम एक बीज के रूप में आए थे, पिता का बीज मां के गर्भ में, उससे हम इतने बड़े पेड़ बने आज। हम सबकी जो भी आज उम्र है, कितनों ने सींचा हमें? कौन था जिसने हमें सींचा जब हम बहुत छोटे थे, वल्नरेबल थे? बिल्ली का बच्चा दस दिन में चलना चालू कर देता है पैदा होते ही, इंसान के बच्चे को साल भर लगता है। इतने वल्नरेबल हम। घोड़े का बच्चा कुछ घंटों में चल देता है, इंसान का बच्चा तीन सौ पैंसठ दिन में चलता है। कायनात की श्रेष्ठतम रचना सबसे ज्यादा वल्नरेबल होती है जब वो बीज रूप में होती है। किसने सींचा था उस बीज को? क्या वो मां की ममता थी? कौन मिट्टी बना था उस बीज के लिए? क्या वो पिता थे जिन्होंने सर, सराउंड किया था? कौन था जिसने पानी दिया था? क्या को, कोई काका चाचा ताऊ थे? कौन था जो वायु की झोंका की तरह आया, जिसने आपको ब्रीदिंग स्पेस दिया, एक नया नजरिया दिया? क्या कोई गुरु था वो?
कौन था जो आपके जीवन में प्रकाश बना? कुछ पल रुकिए दोस्तों और उन सबका नाम सोचिए जो आपके जीवन में पेड़ थे, जो आपके जीवन में मिट्टी थे, पानी थे, वायु थे। कौन थे जो प्रकाश बने आपके जीवन में? उन्होंने आपको गाइडेंस दिया। आज आप जो भी हैं उनके कारण हैं। जब आपने करियर शुरू किया, लड़खड़ाते लड़खड़ाते फिर उन्होंने आपका हाथ थामा। कौन था जिन्होंने आपको प्रोटेक्शन दिया एक बागड़ के रूप में? कौन था जो खाद था आपके जीवन का? कितने लोगों ने कंट्रीब्यूट किया हमारे वो होने में ना जो आज हम हैं। सो, मैं उन सभी का तो जॉइंट वेंचर हूँ, मैं अकेला नहीं हूँ, मैं हर उस व्यक्ति का जॉइंट वेंचर हूँ जिसने कंट्रीब्यूट किया। और मुझ पर, मेरी सफलता पे, मेरे आज होने पर उन सब का ऋण है। और यदि मैं उनका ऋण ना मानूं तो मैं कृतघ्न हूँ। If you are not grateful, if you are not grateful, you are a great fool. विद्वानों ने बिल्कुल सही कहा, अगर आप ग्रेटफुल नहीं हैं तो आप ग्रेटफुल हैं। And that's why I can not end my life at my wish. इसीलिए मैं अपनी इच्छा से मेरे जीवन को खत्म नहीं कर सकता। कई लोग कहते हैं मेरा जीवन है, हाँ हाँ, it is not your life. पूरी cosmos has gone into making what you are today. So we can not end our life at our wish as it belongs to many. It also belongs to those universal forces. ना केवल उन लोगों को जिनका नाम अभी हमने लिया, ये उन यूनिवर्सल फोर्सेस से भी बिलोंग करती है जिन फोर्सेस के बीच में हम पले बढ़े। वायु, जल, आकाश, पृथ्वी, अग्नि। सांस ली ना हमने, सांस ना लेते तो जी लेते। पानी पिया हमने, पानी ना पीते तो जी लेते। देन अग्नि, आज हमारा पूरा शरीर विज्ञान बताता है बहत्तर प्रतिशत पानी से बना है, सोलह प्रतिशत अर्थ एलिमेंट से बना, छह परसेंट एयर से बना, चार परसेंट फायर से बना, फिर आकाश है। तो जब मैं बना ही उनसे और उन्हीं को, उन्हीं से मैं बड़ा हुआ, तो मैं क्यों ना इन्हें पूजूं, मैं क्यों ना इनके प्रति ग्रेटिट्यूड से भर जाऊँ, और क्यों ना मैं इन्हें देवता कहूँ। इसीलिए गीता कहती है देवों को पूजो। देवता कौन है? So the technical definition of देवता क्या हो गई? देवता are higher universal powers receiving appropriate names because of multiple functions. देवता हायर यूनिवर्सल पावर्स है, यही सब जो पाँच तत्व हैं। Who received appropriate name, जिनको सही सही नाम मिले, किस आधार पर? On the basis of their functions, because of the functions they perform. इसीलिए हम बोलते हैं वायु देव, वरुण देव, अग्निदेव। क्या उन सबका ऋण नहीं है हम पर?
My every cell, every nerve, every inch of my body is indebted to many. और इसीलिए ऋण चुकाने हेतु जो कर्म किए जाते हैं उन्हीं को यज्ञ कहते हैं। पूरा जीवन इन्हीं ऋण को चुकाने का एक यज्ञ है। मरने से पहले ऐसा कुछ करके जाना चाहिए। कहते हैं जब बच्चा पैदा होता है मानो कई हड्डियाँ एक साथ टूटी हो, इतना गर्भ मां को, मां को इतना दर्द गर्भ में होता है बच्चे के प्रसव के दौरान। तो पूरी जीवन इस बात की मुहिम होनी चाहिए कि मरने से पहले कुछ ऐसा करके जाएँ कि मां की आँखों के सामने आँखों में आँखें डाल के कह सकें कि मां मुझे इस दुनिया में लाने के लिए जो तूने दर्द सहा था, today I am worth it, आज मैं उस लायक हूँ। और इसी कर्म को कहते हैं यज्ञ। तो पाँच महायज्ञ करने होते हैं। देव यज्ञ इस प्रकृति के लिए, पंच महाभूतों के लिए, पितृ यज्ञ माता पिता के लिए, गुरु यज्ञ जिन्होंने सिखाया, अतिथि यज्ञ, भूत यज्ञ ये पशु पक्षी वनस्पति, और मनुष्य यज्ञ जिसने भी मदद की। आप और डिटेल में जानना चाहते हैं, Vedanta का कर्मयोग सेशन अटेंड कीजिए, उसमें डिटेल में बात होगी। Leading a life full of gratitude, verse 11 chapter 3। पूरा जीवन ग्रेटिट्यूड से भर जाएगा जब हम गहराई में उतर के देखेंगे। अनेन देवान भावयते देवाः व भावयन्तु। भगवान कृष्ण इलेवेंथ वर्स में साफ साफ कहते हैं, live in harmony with universal forces, in universal forces के साथ हार्मोनी में रहिए। And these forces will in turn nourish you, और ये सारे फोर्सेस तुम्हें नरिश करेंगे। तुम अपने कर्मों के द्वारा आहुति एक्ट करो, यज्ञ करो। यज्ञ कैसे? वो तीनों पॉइंट्स। तुम यज्ञ करके देवताओं को प्रसन्न करो। देवता कौन? Universal forces. और देवता क्या करेंगे? देवता तुम्हें प्रसन्न करेंगे। And this exchange will continue. And यही साइकिल है, this is the karmic cycle. जो जैसे एक वाटर साइकिल होती है, नाइट्रोजन साइकिल होती है, ऐसे ही ये यज्ञ की साइकिल है। इसी से ये नेचर बना रह सकता है। तो तुम आहुति दो, देव को प्रसन्न करो, देव तथास्तु देंगे, प्रसादम देंगे। प्रसादम का एक और अर्थ होता है शांति, तो तुम्हें शांति मिलेगी। अब तीनों स्तर पे आप देखिए तो ये बात कितनी सही लगती है। अगर आप सब्जेक्टिव रियलिटी पे देखें तो आप अपने बॉस को खुश रखिए, सही काम कीजिए, उनके अनुरूप काम कीजिए, उनको मदद कीजिए उनके काम में, बॉस आपको मदद करेंगे आपके करियर में। सब्जेक्टिव रियलिटी थोड़ा ऊपर उठे। Objective reality, you protect nature, nature will protect you. Objective reality. और ऊपर जाएँ, Absolute reality, law of karma. आप सही कर्म करें, आपके सही कर्म आपकी सुरक्षा करेंगे। धर्मो रक्षति रक्षतः, आप धर्म की रक्षा करें, धर्म आपकी रक्षा करेगा। सो, किसी भी जगह आप जाएँ, किसी भी लेवल पे absolute reality, objective, subjective reality, ये बात निश्चित है कि हमें एक्सचेंज एस्टेब्लिश करना होगा। एक प्रिंसिपल क्वेश्चन बार-बार खुद से पूछिए, नौकरी में भी पूछिए, बिजनेस में भी पूछिए, why should I keep you? अपने बॉस की तरफ से पूछिए, बॉस के तरफ से खुद से पूछिए, मैं तुम्हें नौकरी पे क्यों कंटिन्यू करूँ, why should I keep you? Customer से पूछिए, कस्टमर बन के खुद से पूछिए, अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, why should I keep you as a company, मैं क्यों खरीदूं आपका प्रोडक्ट? और इसी तरह से नेचर की तरफ से भी खुद से पूछिए, पूरी ह्यूमैनिटी से पूछिए, पूरे मानव से पूछिए, नेचर अगर पूछे मैं तुम लोगों को रखूँ क्यों इस प्लेनेट पे, क्या योगदान है तुम्हारा? इसके स्ट्राइकिंग उत्तर मिल सकते हैं, food for thought. So I need to strike a balance. तो मुझे बैलेंस बनाना है। बैलेंस कैसे बनेगा? मैं आहुति दूँगा हायर को, हायर मुझे प्रसाद देंगे। सो रूल नंबर वन, पहले I will give to the cosmos and then I will take back from the cosmos. This is what happened. Lenin कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि क्रांति हो जाएगी रशिया में। जब रशिया में क्रांति हुई, लेनिन रशिया में थी नहीं, थे ही नहीं। He was taken aback कि क्रांति हो गई and he rushed back to Russia to lead the revolution. उन्हें नहीं पता था, वो तो आहुति दे रहे थे, हो गई क्रांति एकदम से। मंडेला को कभी नहीं पता था कि उनके जीवित जीवन काल में स्वतंत्रता मिलेगी और राष्ट्रपति बनेंगे, वो तो आहुति देते रहे। गांधी आहुति देते रहे पूरे जीवन भर। इन्होंने सोचा नहीं था, पहले दें फिर मिलेगा। ये नियम रिलेशनशिप पे भी एज इट इज लागू होता है। पहले दीजिए फिर अपेक्षा कीजिए। जॉब में भी, नेचर में भी, वर्क में भी, बिजनेस में भी, first you give and then demand. JFK कहते थे, John F Kennedy, don't ask me what my nation has given to me, just tell me what I have given back to my nation. So भगवान आगे चलते हैं और अब ये भगवान बहुत स्ट्रॉन्ग वर्ड्स का यूज करने जा रहे हैं। संस्कृत में स्ट्रॉन्ग वर्ड्स बहुत कम होते हैं, ये गीता के सबसे स्ट्रॉन्ग वर्ड्स में से एक है। और भगवान आगे कहते हैं वर्स 12 चैप्टर 3, और जो लोग इस बैलेंस को नहीं बनाते, जो देते नहीं हैं रिश्ते में, नौकरी में, नेचर में, हु गिव नथिंग, पर वो ले लेते हैं, वो चोर हैं। अप्रदाय भुज्यते सहस्तेन, जो बिना प्रदाय किए ले लेते हैं वो चोर हैं। कितनी सुंदर चोर की परिभाषा भगवान ने दी है। गीता वर्स 12 परिभाषित करती है चोर कौन है? जो कहीं भी जितना देता है उससे ज्यादा लेने का प्रयास करता है वो चोर है। So deposit first before you withdraw is the law of life. And one who violates the law of life, nature is a चोर। जो भी जीवन के और प्रकृति के इस नियम को तोड़ता है वो चोर है।
आगे भगवान एक कदम और आगे जाते हैं। वर्स थर्टीन, एक और स्ट्रॉन्ग वर्ड ही यूज, जो बिना कंट्रीब्यूट किए भोग रहे हैं, जो दे नहीं रहे और फिर भी खा रहे हैं, भोग रहे हैं, किसी भी रूप में भोग रहे हैं, वो चोर हैं, और जो वो खा रहे हैं वो पाप है। अधम भुंजते, सच लाउड डेफिनेशंस कि ये लोग जो अपने घर में ले जाके अपने बच्चों को खिला रहे हैं वो पाप खिला रहे हैं, अधम भुंजते। इसीलिए संस्कृत में श्लोक आता है, संस्कृत में बताया जाता है कि अर्थ की परिभाषा यही है, हर बार खुद से पीछे जब भी आप कोई भी पैसे कमा रहे हैं, क्या यह सही माध्यम से है, पहला, और क्या मैंने उतनी मेहनत की है जितना मैं घर ले जा रहा हूं, अन्यथा अधम भुंजते। वर्स थर्टीन Chapter थ्री गीता, वो पाप खाते हैं। तो भगवान कहते हैं वो चोर हैं और आप पाप खाते हैं। आप मुसोलिनी का जीवन पढ़िए, इल तूचे वो खुद को कहता था the boss, the supreme boss. तो ये इल तूचे के साथ हुआ क्या? फाइनली जब इटली हारी, इसको गोली मार दी गई। इसने अपनी महत्वाकांक्षा और अहंकार पे पूरे देश की बलि चढ़ा दी। पुराने रोमन महासाम्राज्य की स्थापना की महत्वाकांक्षा से इसकी लाश तक को लोगों ने चप्पलों और जूतों से मारा, जो एक जमाने में राष्ट्र चीफ था, प्रधानमंत्री था, चीफ था इटली का। इसका, इसके डेड बॉडी का स्कल फोड़ दिया लोगों ने, इतने नाराज, मिलियंस मरे इसकी गलत actions. Gaddafi, the brother leader he used to call himself, पर अगर आप उसका अंत भी ऐसा ही हुआ। इसीलिए पहले दीजिए, deposit and then enjoy the fruits. पहले डिपॉजिट कीजिए, मेहनत कीजिए। नेल्सन मंडेला को लीजिए, फिदेल क्रास्ट कास्त्रो, क्यूबा, पहले मेहनत कीजिए, फिर आएँगे रिजल्ट्स आपके पास। पहले आहुति दो, फिर प्रसाद लो, शांति लो। Align by the cosmic order, it will nourish you. Cosmic order से अलाइन हो जाएँगे, इट विल नरिश यू और इट विल पेरिश यू, गीता कहती है। यदि आप अलाइंड हैं, यज्ञ भावना से कर रहे हैं, तो आप नरिश्ड होंगे, अन्यथा आप पेरिश हो जाएँगे। वर्स 16 में गीता कहती है, मोधम जीवती, ऐसा व्यक्ति व्यर्थ में ही जीता है जो लॉ ऑफ नेचर से अबाइड नहीं है। तो तीन शब्दों का प्रयोग भगवान ने किया। वर्स 12, वो चोर है, जो वो खा रहा है, अधम भुंजते, वो पाप है। 13, और अंतिम में वो कहता है उसका पूरा जीवन ही व्यर्थ है, फिर से आना पड़ेगा उसे प्लेनेट पे, बेकार करके गया अपना पूरा जीवन। वर्स 16 Chapter 3 भगवान कहते हैं। सो पूरी कायनात गॉड का यज्ञ है, भगवान का यज्ञ है। कैसे पूरी कायनात यज्ञ है? वर्स 14 एंड 15 Chapter 3 भगवान स्पष्ट रूप से समझाते हैं। हम सब, आप खुद को देखिए, हम सब।
समस्त प्राणी कैसे पैदा हुए? अन्न से पैदा हुए। अन्न नहीं होता तो हम नहीं होते ना। क्यों? जो पिता ने हमारी माँ के गर्भ में बीज दिया था वो कहाँ से आया था? वो पिता ने जो अन्न खाया था उसी से तो बीज बना। माँ ने अन्न खाया तो हमारी परवरिश हुई, हम नरिश्ड हुए। तो हम उसी अन्न से तो आए जो हमारे माता पिता ने खाया। सो समस्त प्राणी अन्न से आए। अन्न वर्षा से आता है। वर्स 14 15 हम बता रहे हैं। वर्षा यज्ञ से आती है। और यज्ञ कौन कर रहा है इस पूरी कायनात में? ब्रह्मा द क्रिएटर. वो सेल्फलेस कर्म कर रहा है। तो क्रिएटर का सेल्फलेस कर्म है। और क्रिएटर कौन है? अविनाशी ब्रह्मन। वो अनिवासी, जो अविनाशी ब्रह्म है वही ब्रह्मा के रूप में सेल्फलेस कर्म करता है, जिसको हम यज्ञ कहते हैं। यज्ञ से वर्षा होती है, वर्षा से अन्न होता है, अन्न से समस्त प्राणी चलते हैं। आपको और डिटेल में जानना है, आप Vedanta सीरीज का ईश्वरा सेशन अटेंड कीजिए। ब्रह्मन नित्यम यज्ञे प्रतिष्ठितम, तो इस पूरी कायनात के पूरे यज्ञ में ब्रह्म स्वयं है। तो क्या करें हम? अतः तुम भी यज्ञ करो। तो हम यज्ञ कैसे करें? यज्ञ भाव से कर्म करो, बिल्कुल यज्ञ भाव से कर्म करो। तो जब यज्ञ भाव से कर्म करेंगे हम तो क्या होगा? एक कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनेगा, एक ऐसा माहौल बनेगा जो हेल्पिंग होगा, मददगार वातावरण बनेगा। इससे क्या होगा? साइकोलॉजिकल रेन होगी। You will be psychologically tough, strong, psychological rain होगी। And then you will get positive results. And उन रिजल्ट्स को आप आनंद से भोगिए। तो भगवान गीता में ये नहीं कहना है रिजल्ट्स नहीं भोगिए, बिल्कुल भोगिए, पर यज्ञ भावना से कर्म कीजिए और केवल राजसिक या सात्विक कर्म ही कीजिए। अतः स्पिरिट ऑफ डेडिकेशन से कर्म कीजिए, offering to higher and lead to the service of many. और इस यज्ञ भावना से कर्म करें, और इस कर्म करने से क्या मिलेगा? वर्स 17 चैप्टर 3, आत्म संतुष्टि मिलेगी। आत्मनि एव संतुष्ट, आप स्वयं में संतुष्ट रहेंगे स्वधर्म जब आप करेंगे। अनासक्ति के साथ काम कीजिए। वर्स 19 चैप्टर 3, असक्त कर्म आचरण, असक्त होके कीजिए। Just as an instrument I am doing my duties, मैं एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में कर रहा हूं। इसका मतलब मेरे करने या ना करने से मेरा पर्सनली कोई प्रयोजन नहीं है। I am just doing it as a duty. कृतेन कश्चन अर्थः न अकृतेन एव च। वर्स 18, करने या ना करने में मेरा कोई निजी स्वार्थ नहीं है। और यदि हमने ऐसा जीवन जिया तो life will be bliss. Verse 17, पूरा जीवन ब्लिसफुल हो जाएगा। और ऐसे व्यक्ति के लिए तस्य कार्यम न विद्यते, उस व्यक्ति के लिए कोई कार्य होता ही नहीं है। वर्स 17, वर्क, उसके लिए कोई वर्क होगा ही नहीं। There it won't be a work, it will be fun for him, it will be worship for him, it will be love for him. आपको उसके चेहरे पे चमक देखेगी जब वो कर रहा होगा, मस्ती से जिएगा और मस्ती से इस दुनिया से चला जाएगा। तो यज्ञ भावना से कर्म करें। आज के लिए इतना ही। Thank you very much. अब हम प्रश्न के लिए तैयार हैं। आ, इससे पहले हम प्रश्न लें, let me summarise it, let me summarise it. अपने स्पीकर्स बंद कर लें। I would like to summarise it in quick note. So हमने बात की कि जब ये शुरुआत हुई, अर्जुन ने कृष्ण से पूछा कि मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। तो एक कंफ्यूज अर्जुन ने पूछा कि मैं क्या करूँ, आप दोनों तरफ की बात कर रहे हैं, ज्ञान और कर्म की। तो कृष्ण ने अर्जुन को कहा कि अर्जुन, ये जो मैं तुम्हें कह रहा हूँ ये दो तरह की निष्ठाएँ हैं लोगों में। दो तरह की निष्ठा है, एक तो मैन ऑफ थॉट होते हैं और मैन ऑफ एक्शंस होते हैं। मैन ऑफ एक्शन को योगी कहते हैं, मैन ऑफ थॉट्स को ही हम सांख्य कहते हैं। सांख्य ज्ञान मार्ग है और योग कर्म मार्ग है। अधिकतर लोग इसका कॉम्बिनेशन भी हो सकते हैं, पर तेरा टेम्परामेंट तो एक्शन का है और तू मुझसे पूछ रहा है मैं तुझे कर्म में क्यों लगा रहा हूं, क्योंकि तू कर्म मार्गी है, तू तो योद्धा है। और तुझे क्या लगता है कुछ ना करना इतना सरल है? ये बड़ा कठिन होता है क्योंकि इंसान अपनी वासनाओं और आदतों का गुलाम होता है। कोई थॉट ना आना, अपने थॉट्स को रेगुलेट करना तो स्वामी हो जाना होता है, फीलिंग्स को रेगुलेट करना ऋषि होना होता है, वर्ड्स को रेगुलेट करना मुनि होना होता है और एक्शंस को रेगुलेट करना योगी होना होता है। तो सेल्फ रेगुलेशन करना उतना सरल नहीं होता जो तुम्हें लगता है कि तुम संन्यास ले लो। सो, इसीलिए ये इंपॉर्टेंट है। आज इस दुनिया में जो भी लोग बड़ा-बड़ा काम कर रहे हैं, सालों की मेहनत कर्मयोग है तो आज वो उस ज्ञान को प्राप्त कर पाए हैं। इसलिए कर्म से भागना शांति नहीं है, कर्म को साधना शांति है। डेस्टिनेशन सिंड्रोम से बाहर हो और जब भी कहीं धर्म अधर्म में युद्ध हो रहा हो तो सबसे बड़ा तीर्थ रण क्षेत्र ही हो, आप मौन नहीं रह सकते। इसीलिए कर्म या ज्ञान नहीं है ऑप्शन, कर्म और ज्ञान है, कर्म से ज्ञान है। कर्म ही बारंबार करने से हमें सुधार का मौका मिलता है। इसीलिए अवेयर एक्शन कीजिए, thought, feelings, words and action को अवेयर कीजिए। इसी से हम खुद को प्रेम कर पाएँगे और सही एक्शन कर पाएँगे और डिप्रेशन और आत्महत्या होने से बचेंगे। इसीलिए लव योरसेल्फ, खुद को हमें प्रेम करना चाहिए। जागरूक कर्म का स्वतः फल ही ज्ञान है। Knowledge is an automatic fruit of aware action. और इसी तरह के अवेयर एक्शन से चित्त शुद्धि मिलती है, जिससे ज्ञान योग्यता प्राप्ति होती है, एलिजिबिलिटी होती है, एलिजिबिलिटी मिलती है, जिससे हम गुण ज्ञान को समझ पाए, गुण ज्ञान को समझ पाए। और इसीलिए कर्म is must, non action is not unaction. कर्म त्याग संन्यास नहीं है। एक क्षण के लिए भी आप कर्म नहीं कर सकते। और यदि तुम्हारे मन में कुछ और है और तुम कर्मों की जगह मन, मन से तुम संसारी हो और बाहर से तुम संन्यासी हो, तो तुम हिपोक्रेट हो जाओगे और लोग मिथ्याचारी तुम्हें कहेंगे। तुम वहां भी जंगल में जाके भी यही सोचोगे, because man is where his mind is. तन प्रवासी होता है, मन प्रवासी नहीं होता। इसीलिए संन्यास is freedom in action, not freedom from action. अकर्मण्यता संन्यास नहीं है। इसीलिए फालतू की बातें बंद करें, रिंकल्स ऑफ माइंड को हटाएं, फोकस होके एक रिंकल फ्री माइंड बनाएं और स्वधर्म का पालन करें। स्वधर्म को पता लगाएं, what you love, what are your blessings, what world needs and what world can pay for, and अपनी इनर कॉलिंग और करियर की तरफ आगे बढ़िए। स्वधर्म में तुम हमेशा खुश रहोगे, जीवन बंधन से मुक्त होगे, और अगर नहीं तो नष्ट हो जाओगे, क्योंकि जीवन दुखी रहेगा। तुम वो कर रहे होगे जिसमें तुम्हें मजा नहीं आ रहा होगा, तो ऐसा जीवन बेकार हो जाएगा। तो कैसे कर्म करूं? जब स्वधर्म पता लग जाए तो यज्ञ भावना से कर्म करो। Spirit of dedication, offering to higher and lead to the service of many, and एक इंस्ट्रूमेंट बन के काम करो। When I can be instrument of Lord of the law of land, can't I be the instrument of Lord of law of lords? क्या मैं उनका इंस्ट्रूमेंट नहीं बन सकता? और इसी।